हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं Ankit Prajapati और स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Ankit Prajapati study centre में। तो दोस्तों आज का टॉपिक है हम लोगों का द्विघात समीकरण पर क्या पढ़ना है। आज हम लोग को पढ़ना है द्विघात समीकरण में क्या प्रश्नावली 4.3। तो प्रश्नावली 4.3 हम लोग को पढ़ने से पहले थोड़ा सा कुछ अच्छी चीज़ों के बारे में जानना पड़ेगा, ठीक है, जिसे हम लोग कुछ थ्योरी के रूप में कहते हैं। तो देखिए बात यह है कि हम लोग को पढ़ना है shridharacharya sutra, ठीक है, इसे द्विघात सूत्र भी कहते हैं। देखिए हम लोगों को पढ़ना है shridharacharya sutra. ये सूत्र इतना इंपॉर्टेंट है कि अगर इस सूत्र को आप ले लें तो इससे आप कोई भी द्विघात समीकरण का सवाल लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये सूत्र इतना समझ लीजिए कि ये सूत्र आपके लिए एक रामबाण के समान साबित होगा। तो इस सूत्र को कैसे यूज करेंगे, कैसे प्रयोग करेंगे, क्या होता है श्रीधराचार्य, सबके बारे में हम आपको बताएंगे। तो चलिए देखिए श्रीधराचार्य को समझने के लिए सबसे पहले देखते हैं कि क्या है श्रीधराचार्य। तो देखिए श्रीधराचार्य को कब लागू करेंगे, जब एक द्विघात समीकरण होता है। तो जैसे देखिए द्विघात समीकरण हमने ले लिया है a x square plus two x minus एक सौ तिरालीस बराबर जीरो, ठीक है। तो देखिए दिया है यहाँ पर यदि b square minus four a c क्या हो, b square minus four a c का मान या तो जीरो हो या तो जीरो से बड़ा हो, लेकिन जीरो से छोटा नहीं होना चाहिए। यानी आपका b square minus four four a c का मान कभी भी ऋणात्मक नहीं होना चाहिए, कभी भी क्या होना चाहिए, ऋणात्मक नहीं होना चाहिए। अगर ये ऋणात्मक हो गया तो समझ लीजिए कि ये अस्तित्व में ही नहीं है, ठीक है। तो यही कहा है कि यदि b square minus four a c का मान जो है वो जीरो हो या तो जीरो से बड़ा होना चाहिए, तो द्विघात समीकरण a x square plus b x plus c बराबर जीरो का मूल क्या कैसे ज्ञात करेंगे। तो आप क्या करेंगे, फार्मूला आपका सीधे होता है minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. इस फार्मूले की बदौलत आप क्या कर सकते हैं, बहुत बेहतरीन ढंग से श्रीधराचार्य के सूत्र से किसी भी द्विघात समीकरण को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए इस द्विघात समीकरण के सूत्र से हम लोग क्या करेंगे, एक एग्जाम्पल लेकर आपको समझाते हैं। तो एग्जाम्पल मान लीजिए हमने आपको लिया कि x square plus two x minus एक सौ तिरालीस बराबर जीरो। तो इसको हम लोगों को सॉल्व करना है। तो चलिए इसे बहुत बेहतरीन ढंग से सॉल्व करेंगे। तो किस विधि से, तो हम सॉल्व करेंगे श्रीधराचार्य विधि से। तो श्रीधराचार्य का फार्मूला क्या होता है, तो minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. अब देखिए यहाँ ए बी सी की बात हुई है तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर ए बी सी का मान निकालेंगे। तो यहाँ पर अगर ए का मान निकालें हम लोग तो क्या होगा, तो देखिए ए का मान अगर हम लोग निकालेंगे यहाँ पर ना तो क्या होगा, देखिए ए होता है यक्स स्क्वायर का गुणांक, तो यक्स स्क्वायर का गुणांक यहाँ पर कितना है, एक है, इसका मतलब ए का मान एक हो गया। अब अगर b का मान हम निकालें तो ध्यान से देखेंगे तो b होता है यक्स का गुणांक, तो यक्स का गुणांक कितना है, तो यक्स का गुणांक दो है। और c कितना होता है, तो c होता है भाई साहब आपका अचर पद, तो अचर पद कितना है, तो अचर पद है आपका माइनस एक सौ तिरालीस।
ये हो गया, ये हो गया आपका ए, ये हो गया बी, ये हो गया सी। अब क्या करेंगे, हम लोग को मूल ज्ञात करना है, तो मूल ज्ञात करने के लिए हम लोग इस फार्मूले में पुट कर देंगे। तो चलिए इस मान को इस फार्मूले में रखते हैं। तो ये फार्मूला सबसे पहले लिख लेंगे, minus B plus minus under root B square minus four A C upon two A. अब देखिए मान रखते हैं, चलिए माइनस बी, ठीक है, तो माइनस तो माइनस आएगा, बी का मान कितना है दो, तो ये हो गया दो। फिर देखिए हाई प्लस है माइनस है, under root B square, B square का मतलब है दो है ना, तो दो का स्क्वायर कर दीजिए, माइनस हाई चार ए सी, ए का मान है एक तो गुणे एक, और सी का मान है माइनस एक सौ तिरालीस, तो आप लिख देंगे माइनस एक सौ तिरालीस बटे में दो गुणे ए का मान कितना है, तो ए का मान एक है। सिर्फ बस आप इसी को हल कर देंगे तो आप समझ जाएंगे कि श्रीधराचार्य को कैसे यूज किया जाता है। तो चलिए अब देखते हैं आगे कैलकुलेशन क्या होगा आपका। तो देखिए ये माइनस टू था तो माइनस टू तो रहेगा, प्लस माइनस था तो प्लस माइनस रहेगा। अब अंदर वाले मान को हल करेंगे तो दो का वर्ग कितना होता है, तो भाई साहब आप कहेंगे कि दो का वर्ग होता है चार। फिर देखिए ये वाला माइनस ये वाला माइनस गुणा होकर हो जाएगा प्लस। अब बताइए चार का गुणा कितना एक में करेंगे तो चार आएगा, और चार का गुणा एक सौ तिरालीस में कीजिए तो देखिए चार तीन बारह को दो हाथ में लग गया एक, चार चौक को सोलह, सोलह एक सत्रह को सात, हाथ में लगा कितना एक। अब बताइए चार का चार, चार एक कितना हो जाएगा पाँच, यानी पाँच सौ बहत्तर हो गया। अब चलिए पाँच सौ बहत्तर हो गया ना, अब बटे में दो का एक में गुणा करेंगे तो कितना होगा दो। अब देखिए इक्वल टू ये हो गया माइनस दो प्लस माइनस। अब देखिए पाँच सौ बहत्तर में अब चार जोड़िए तो पाँच सौ बहत्तर में आप चार जोड़ेंगे तो पाँच सौ कितना हो जाएगा छिहत्तर, और पाँच सौ छिहत्तर बटे दो। और क्या आपको पता है कि जो पाँच सौ छिहत्तर है वो किसका वर्गमूल है? तो भाई साहब पाँच सौ छिहत्तर किसका वर्गमूल है, तो ये बताइए मुझे कि आपसे कोई पूछ दे कि पाँच सौ छिहत्तर जो है वो किसका वर्गमूल है, आप कहेंगे कि पाँच सौ छिहत्तर चौबीस का वर्गमूल होता है। तो ये देखिए ये हो गया आपका माइनस दो प्लस माइनस पाँच सौ छिहत्तर किसका वर्गमूल है चौबीस का, तो यहाँ लिख देंगे चौबीस, आई हो गया दो। अब वर्गमूल आपने छः सात में निकालना बहुत आसान तरीके से सीखा होगा, तो मुझे ये विश्वास है कि अब वर्गमूल आपको बताने की ज़रूरत नहीं होगी, ठीक है। तो अब चलिए, अब यहाँ प्लस दिया है यहाँ माइनस दिया है, यानी एक बार आपको प्लस रखकर चेक करना है, एक हाल एक बार आपको माइनस रखकर चेक करना है। तो चलिए एक बार प्लस रखकर चेक करते हैं। तो हाई माइनस टू था, एक बार प्लस रख के चेक करेंगे तो प्लस चौबीस अपान दो, तो देखिए क्या हो जाएगा, हाई हाई चौबीस में ले दो गया कितना हो जाएगा बाईस, अब बाईस में दो से कटा देंगे तो कितना आ जाएगा ग्यारह। एक आंसर ये आ गया। अगर आप यही माइनस रख के देखेंगे तो माइनस दो माइनस चौबीस बटे दो कितना हो जाएगा माइनस छब्बीस बटे दो, कितना आ गया माइनस तेरह।
ये आ गए आपकी दो मूल। और यही दोनों मूल आपसे पूछे थे, तो अगर आपको श्रीधराचार्य का फार्मूला से यक्स का मान निकालना हो तो आप x बराबर यहाँ से x का फार्मूला लगा के आराम तरीके से आप दोनों मूल ज्ञात कर सकते हैं। तो ये था आपका श्रीधराचार्य का हिस्ट्री, और इस प्रकार श्रीधराचार्य के फार्मूले से हम लोग किसी भी सवाल को बेहतरीन ढंग से सॉल्व कर सकते हैं। क्योंकि ये आपकी प्रश्नावली 4.3 में दिया है, इसलिए मैंने सोचा कि सबसे पहले श्रीधराचार्य के बारे में आपको बता दिया जाए। ठीक है, तो इतना आपको समझ में आ गया हो तो चलिए फिर अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट टॉपिक की ओर। अब हम लोगों को थ्योरी के बारे में कौन सा थ्योरी समझना है। ठीक है।